Everyone, welcome back to my channel. आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। सो, आज मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करने वाली हूँ एक अमेजिंग शैम्पू के बारे में, जिसके बारे में आप थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि मैं किस टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ। Let's start with the video. आज जिस शैम्पू की मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ वो है INDUS VALLEY का onion hair fall control shampoo with conditioner. It's sulphate free, it's paraben free and it's mineral oil free. जो क्वांटिटी है वो है 200 ml की और 200 ml के लिए आपको पे करने पड़ते हैं 499 रुपीज़। इसके अंदर आपको टू इयर्स तक की सेल्फ लाइफ मिल जाती है और साथ ही साथ इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ करे गए हैं वो पूरी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है और बहुत ही अच्छा फॉर्मेट में इन्होंने अपनी पैकेजिंग के ऊपर प्रोडक्ट डिटेल लिखी हुई, इंग्रेडिएंट की डिटेल लिखी हुई है, जो कि मुझे अच्छी लगी because मुझे वो कंपनियाँ बहुत पसंद आती हैं जो पूरी प्रोडक्ट में जो इंग्रेडिएंट है उसकी डिटेल लिस्ट देते हैं, साथ ही साथ ऐसे रीडेबल फॉर्मेट में देते हैं कि हम उसको ईजिली पढ़ सकें। तो इसके इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है onion root extract. Other ingredient भी आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे, पर इसमें एस एल एस और एस एल ई एस दोनों ही हैं, पैराबेन नहीं है, मिनरल्स ऑयल नहीं है, सल्फेट भी नहीं है। इस तरीके से यूज करना है, डायरेक्शन टू यूज वो भी दिया हुआ है प्रॉपरली, सब कुछ इसमें ईजिली दिया हुआ है। और लुक एट the packaging, मैं आपको प्रोडक्ट दिखाऊं तो ये है वो प्रोडक्ट, और अप डाउन हो गया तो थोड़ा उसको नीचे एकदम सेटल होने में टाइम लगेगा, बट ट्रांसपेरेंट बोतल है और बेबी पिंक कलर का इसका हमारा शैम्पू है। और इसमें जो डिटेल्स आउटर पैकेजिंग पे दी हुई हैं वो सारी डिटेल इसके इनर पैकेजिंग पे भी दी हुई हैं, तो आप चाहें तो आउटर पैकेजिंग थ्रो कर सकते हो। मैंने थ्रो नहीं करी because मुझे आप लोगों को रिव्यू शेयर करना था, बट आप लोग अगर लो तो थ्रो कर सकते हो। मैंने आपको सब कुछ बता दिया जो कंपनी ने क्लेम किए हैं और जो कंपनी ने चीज़ें बताई हैं, पर अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि मेरा इसके साथ एक्सपीरियंस कैसा और क्या रहा था। ऑलमोस्ट यहाँ तक मैं यूज़ कर चुकी हूँ, बहुत हद तक यूज़ हो चुका है और मैं इसको यूज़ करना पसंद भी करती हूँ। बट इसके साथ मुझे एक प्रॉब्लम लगती है, वो ये है कि मेरे हेयर्स को ये बहुत ज़्यादा ड्राई एंड फ्रिजी बना देता है, जो चीज़ मुझे पसंद नहीं आती because मुझे अब मेरे बाल थोड़े से सॉफ्ट एंड सिल्की स्मूथ बनाने वाले शैम्पू ज़्यादा अच्छे लगते हैं। बट एक चीज़ हमें माइंड में भी रखनी पड़ेगी कि ये एक Onion shampoo है, तो Onion shampoo आप यूज़ करोगे तो वो आपके हेयर्स को ड्राई एंड फ्रिजी बनाता ही है। और साथ ही साथ इसमें कुछ कुछ ऐसे केमिकल्स यूज़ नहीं करे गए हैं, उसकी वजह से भी जो ज़्यादा नेचुरल बेस्ड शैम्पू होते हैं ना वो कहीं ना कहीं आपके बालों को ड्राई एंड फ्रिजी बनाते ही हैं। तो इसलिए आप इसको यूज़ करने के बाद कंडीशनर ज़रूर यूज़ करना, जिससे आपके हेयर्स ड्राई एंड फ्रिजी ना हो। और इसमें से कोई भी ऑनियन की फ्रेगनेंस नहीं आती, इसमें से बहुत माइल्ड सी मेंस परफ्यूम की बहुत माइल्ड सी फ्रेगनेंस आती है, जो कि अवॉइडेबल भी है और अच्छी भी लगती है।
ओके, और साथ ही साथ अगर आप मुझसे ये पूछे कि ये आपके हेयर फॉल कंट्रोल में कितना क्या हेल्प किया है, तो गाइज ये हेयर फॉल में हेल्प नहीं करता है, हेयर फॉल कंट्रोल में बिल्कुल भी हेल्प नहीं करता है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप इस शैम्पू को लेंगे और आपका हेयर फॉल कंट्रोल होगा, तो गाइस ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, बिकॉज शैम्पू का हेयर फॉल से कोई कनेक्शन नहीं होता है। शैम्पू एक वॉश ऑफ फार्मूला है, आप अपने हेयर्स पे लगाते हो, हेयर्स को धोते हो, जो शैम्पू का जितना भी एक्सट्रैक्ट होता है वॉश के साथ ही निकल जाता है। तो शैम्पू का मेरे अकॉर्डिंग तो शैम्पू का बिल्कुल भी हेयर फॉल से कोई रिलेशन नहीं होता है। और साथ ही साथ मैं इसको यूज़ कर चुकी हूँ तो मुझे मेरी हेयर फॉल में बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं दिखा। बट येस, इसका जो हेयर ऑयल है उसको यूज़ करके मुझे मेरे हेयर्स में बहुत डिफरेंस दिखा है, उससे मेरा हेयर फॉल रिड्यूस हुआ है, बट इससे मुझे कोई भी इफेक्ट नहीं दिखा है। तो आप अगर हेयर फॉल कंट्रोल की सोच के अगर Onion shampoo ले रहे हैं तो आप इसको ना लें तो बेटर है, बिकॉज हेयर फॉल में इसने डिपेंड हेयर फॉल में इसने हेल्प नहीं करी है, हेयर फॉल रिड्यूस करने में, कंट्रोल करने में हेल्प नहीं करी है। बट अदर देन शैम्पू बहुत अच्छा है। अगर आप अपने हेयर्स को ऑयलिंग करके इसको यूज़ करते हो तो आपके बाल उतने ज़्यादा ड्राई एंड फ्रिजी नहीं होते। बट अगर आप ऑयलिंग करते ही नहीं हो, सीधा शैम्पू ही करते हो, तो आपके बाल बहुत हद तक ड्राई एंड फ्रिजी हो सकते हैं। तो रिमेंबर कि कंडीशनर ज़रूर लगाएं। और हो सकता है स्कैल्प स्कैल्प का डिफरेंस होता है, हो सकता है मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई एंड फ्रिजी हो जाते हैं इसको यूज़ करने के बाद, पर आपके नहीं होते हों, ऐसा भी हो सकता है। तो इसलिए आप इस चीज़ को थोड़ा सा देख लें, यूज़ करके ट्राई करके देख लें, मे बी आपके बालों को ड्राई एंड फ्रिजी करे और मे बी ना करे। बट मेरे बालों को तो ये ड्राई एंड फ्रिजी करता है, तो मैं इसको लग, जब भी लगाती हूँ तो कंडीशनर का इस्तेमाल करना प्रेफर करती हूँ, स्पेशली मेरे लोअर हेयर्स पे, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा ड्राई एंड फ्रिजी बना देता है, अनमैनेजेबल बाल हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, जब कोम करते हैं तो बहुत ज़्यादा हेयर्स टूटते भी हैं इसको यूज़ करते हैं तब। ये आपकी स्कैल्प को बिल्कुल क्लीन कर देता है जब आप इसको यूज़ करते हो, तो ये चीज़ अच्छी है। ये एक शैम्पू के अंदर होनी भी चाहिए कि जब भी आप उसे यूज़ करें तो ये आपकी स्कैल्प को बिल्कुल क्लीन कर दे, तो ये वो चीज़ करता है। क्लीन करने में बेस्ट है, फ्रेगनेंस वाइज बेस्ट बेस्ट है, इंग्रेडिएंट वाइज भी ये शैम्पू बहुत अच्छा है। बट इसका एक ड्रॉबैक मुझे लगा, वो यही लगा कि ये हेयर फॉल कंट्रोल में हेल्प नहीं करता है। साथ ही साथ ये जो शैम्पू है वो आपके बालों को ड्राई एंड फ्रिजी बनाता है, तो मेक श्योर को इसको यूज़ करो तो कंडीशनर का इस्तेमाल ज़रूर करो। तो ओवरऑल जो भी रिव्यू था वो मैंने आपको बता दिया है। और अगर आप मेरी रेटिंग की बात करें तो मैं इसको फाइव में से थ्री पॉइंट फोर रेटिंग देना पसंद करूँगी। और आप चाहें तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं और अपने लिए ट्राई कर सकते हैं। और इसकी आपको परचेजिंग लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ पर इसको चेकआउट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी प्लस इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Do share with your friends and family. मुझे चाहें तो मेरे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आप लोगों के साथ रील्स शेयर करती रहती हूँ, तो मुझे वहाँ पर फॉलो करना ना भूलें। Till then guys, take care, bye bye.